हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं परंतु कोई अपने घाव को ही अपना घर और परिवाल मानकर निस्वारत भाव से सेवा करते हैं तो जरूर वह जनता के दिलों में अंजूरानी काटिवाल ने बताया कि गाउं के भामाशा गीता देवी मन रुपजी सोनी परिवार के द्वारा लाखो रुपयों की लागात से विद्याले का काया कल्प किया जा रहा है। अफिस में भी टेबल चेर सेट अधी भेट किये जाएंगे तथा पूर्ग में विद्याले को गोदले रखा था और रंग रोगन लगातार करवाते आ रहे हैं। मशाला स्वयम के खर्च से बनाया। पूर्ग में ग्रामिलोने गीता देवी सोनी को निर्वीरोट सरपंच बनाया था। अपने सरपंच काल में स्वयम के खर्च पर गाउं में रोड लाइट लगवा कर करीब पांच साल तक बिजलीवा पानी का बिल भी जेब से भरा। वो पांच साल के सरपंच कारेकाल में वेतन को भी गाउं के विकास कारों में खर्च किया। अदेवी मन रूपजी सोनी परिवार मणिया ने बताया कि गाउं अपना घर और परिवार है और परिवार के लिए मात्र कुछ करने की कोशिश कर रहे हैं। साथ ही बताया कि पुर्व सरपंच उन्मुल जैन समाच सेवी अमरदास वैशनव उदेश सिंग वो करण सिंग का करीब 10 साल से सयोग मिल रहा है। और इनकी प्रेड़ना से ही हम कुछ बहतर करने की कोशिश कर रहे हैं। सोनी परिवार द्वारा मडिया गाउ के तीन जरुरतमन परिवार के मकान बनाने का कारे प्रगति पर है। और फिलहार निर्मारव दिन है साथ ही लंबे समय से जरुरतमन परिवारों की यथा संभव मदद और सयोग कर रहे हैं। तथा कालनेद्री सीच सी में भी अमूले सयोगे साथ साथ विवेका नन्स मारग बनवाकर सिवशेना को मानव सेवा के लिए एंबुलेंस भेट की है। जागरुक टीवी की सिल्दर से राजेंद पुरोहित की रिपोर्ट